हाँ तो भाई wings की तरफ से फिर से लॉन्च होने वाला है उनका एक काफी तगड़ा tws जिसका नाम होगा wings phantom 340। भाई आपने देखा होगा अभी जो भी tws अधिकतर लॉन्च हो रहे हैं वो सभी एक Transparent डिजाइन के साथ में आपको मिल रहे हैं, कुछ अलग सा डिजाइन देखने मिल रहा है। और आपको ये भी पता है कि भाई wings ऐसा ब्रांड है जो कि अपने हर प्रोडक्ट का जो डिजाइन है ना वो हमेशा से अलग रखता है। अधिकतर प्रोडक्ट का जो फीचर्स होते हैं वो सेम ही होते हैं, लेकिन जो डिजाइन है ना भाई वो सब में काफी यूनिक होती है, काफी अलग होती है। तो इस बार भी wings phantom 340 में भाई काफी अलग डिजाइन यूज किया गया है, काफी तगड़ा। और भाई आपने देखा होगा कि जो नथिंग ब्रांड है उसके जैसा डिजाइन बनाने की सारे ब्रांड कोशिश कर रहे हैं, तो वैसा ही मिलता जुलता आपको ये डिजाइन देखने मिलेगा। देखने में काफी तगड़ा है भाई, काफी प्रीमियम है। बाकी जो फीचर्स है वो भी काफी बढ़िया है, जो प्राइस वगैरह है सब कुछ सामने आ चुकी है। इस वीडियो में आप बने रहिए, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा कि इस नए प्रोडक्ट में आपको क्या क्या चीजें मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। 19 मई को ये अवेलेबल होगा फ्लिपकार्ट पर दिन में 12 बजे, वहां से आप इसको बाय कर पाओगे। और स्पेशल लोन जो प्राइस आएगा इसका वो आएगा वन फोर डबल नाइन की पंद्रह सौ रुपए। और पंद्रह सौ के हिसाब से जो फीचर्स वगैरह ना वो अच्छे खासे आपको मिलेंगे, क्योंकि इसमें आपको एएनसी यानी कि एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन का फीचर भी देखने मिलेगा। देखो भाई अब बात करते हैं इसके डिजाइन की, जो कि एक हाईलाइटिंग पार्ट इसका है। इसमें आपको जो बर्ड्स है और जो केस है वो दोनों ही Transparent देखने मिलेंगे, यानी कि अंदर की चीजें आप खुद से बाहर से देख पाओगे। तो ये चीज एक एक्स्ट्रा आपको मिल रही है, काफी अच्छी देखने मिल रही है। बाकी दो कलर चॉइस है, जिसमें कि एक ब्लैक आपको मिलेगा और एक आपको व्हाइट कलर मिलेगा। Transparent है तो थोड़ा बहुत शेडो ही आपको देखने मिलेगी, प्योर ब्लैक कलर आपको देखने नहीं मिलेगा। तो दो कलर चॉइस है, आप जो पसंद आ रहा हो आपको वो आप इसमें बाय कर सकते हैं। बाकी अनबॉक्सिंग देखना हो तो कौन से कलर में देखना चाहोगे कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी बात करता हूं अगर इसके मैं साउंड सेक्शन की, तो भाई यहां पर आपको थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स मिलेंगे, जो कि ईयर टिप्स वाले डिजाइन के साथ में है, तो फिटिंग अच्छी मिलेगी, बेस अच्छा खासा मिल जाएगा और wings में हमेशा से जो साउंड है वो अच्छा खासा आपको देखने मिल जाता है। बाकी कॉलिंग में आपको Quad Mic Enc का सपोर्ट मिलेगा, जिससे कि आप इसमें स्मूथ कॉलिंग कर पाओगे। अगर आप ज्यादा हैवी नॉइस में हो तो भी आप इसमें अच्छा खासा यहाँ पर जो कॉलिंग है वो कर पाओगे। अब एक्चुअल में कॉलिंग कैसी होगी वो तो मैं आपको बताऊंगा बाद में जब प्रोडक्ट मेरे पास में होगा। बाकी अभी मेरे पास में मीवी के फाइव आया हुआ है, जो कि एक अच्छा प्रोडक्ट है, उसका वीडियो मैंने कर दिया है, आप जाकर देख सकते हैं, सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा। और उसको अगर आप मुझसे बाय करना चाहते हो तो भाई मैंने इंस्टाग्राम का लिंक दे रखा है नीचे, और आप साइड में भी देख पा रहे हो। इंस्टाग्राम पे आप मुझे डीएम कर, कर दीजिएगा, मैं आपको बेस्ट प्राइस में वो प्रोडक्ट दे दूंगा, क्योंकि मेरे पास में अनबॉक्सिंग के लिए है, मैंने अनबॉक्सिंग वगैरह सारा कुछ कर लिया है, अब मैं आपको वो दे दूंगा, तो अच्छी खासी प्राइस भी आपको देखने मिल जाएगी। बाकी इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। बात करते हैं इस नए प्रोडक्ट के नेक्स्ट फीचर की, जो कि है इसका एएनसी वाला फीचर। इसमें आपको मिलेगा एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन, जिससे कि आप 30 डेसिबल तक की नॉइस इसमें कैंसिल आउट कर पाओगे। अब 30 डेसिबल की नॉइस अगर आप कैंसिल आउट कर पाओगे ना तो भाई काफी अच्छा यहाँ पर आपको एएनसी देखने मिल जाएगा। और उसी के साथ में एएनसी मिल रहा है तो ट्रांसपेरेंसी मोड भी आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा। साथ में गेमिंग के लिए आपको 40 एमएस की लेटेंसी मिल जाएगी, जिससे कि आप इसमें स्मूथ गेमिंग कर पाओगे। और लेटेंसी काफी कम है, उसकी वजह से जो गेमिंग होगी वो भी काफी अच्छी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो ये चीज भी काफी बढ़िया है कि आपको जो फीचर्स वगैरह है वो अच्छा खासा देखने मिल रहे हैं। बाकी कनेक्टिविटी की अगर मैं बात करता हूं तो भाई ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट है, साथ में दस दस से पंद्रह मीटर की वायरलेस रेंज आपको मिल जाएगी, टच कंट्रोल बड्स मिल जाएंगे, गूगल असिस्टेंट एंड सीरी आप इसमें एक्सेस कर पाओगे। और भाई wings के अधिकतर अधिकतर प्रोडक्ट में आपको wings ऐप का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर भी आपको ऐप सपोर्ट देखने मिल जाएगा, जिससे कि आप जो भी कस्टमाइज करना चाहते हैं वो सारा कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं। टच कंट्रोल तक भी आप इसमें कस्टमाइज कर सकते हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज आपको देखने मिल जाएगी। प्रोटेक्शन में IPX5 का प्रोटेक्शन है जिम के लिए और रनिंग के लिए आप इसको आराम से यूज कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। एंड अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करता हूं तो भाई 50 घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिलेगा। डिपेंड करेगा आपके यूजर्स पर कि आप उसको किस तरीके से यूज कर रहे हो। हार्ड यूजर्स पर लगभग आपको थर्टी फाइव से लेके फोर्टी आवर्स का बैकअप मिल जाएगा, क्योंकि एएनसी वाला फीचर मिल रहा है और ब्रांड खुद बोल रहा है कि भाई यहाँ पर अगर आप इसको एएनसी यूज के लिए यूज करते हो तो थर्टी फाइव आवर्स का बैकअप आपको मिलेगा और विदाउट एएनसी आपको पचास से थोड़ा बहुत कम बैटरी बैकअप देखने मिल जाएगा। सिंगल बड्स में आठ से दस घंटे का बैकअप मिलेगा, डिपेंड करेगा आपके यूजर्स पर कि आप उसको किस तरीके से यूज कर रहे हो। बाकी टाइप सी पोर्ट सपोर्टेड है एंड ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। देखो भाई जो फीचर्स हैं वो काफी बढ़िया है, उसके हिसाब से जो प्राइस है वो भी काफी अच्छी है। वन फोर डबल नाइन पंद्रह सौ स्पेशल प्राइस आएगा, बाद में जिसका प्राइस होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। तो मैं आपको यही बोलूंगा कि भाई इंक्रीज होने से पहले ही आप इसको बाई कर लीजिए ताकि आपको अच्छा प्रोडक्ट मिल जाए। बाकी कोई कंपेरिजन आपके मन में चल रहा हो या कोई सवाल चल रहा हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।